नमस्कार दोस्तों, आज की video काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली यार आज की video में हम बताइए आपको क्या करने वाले हैं। सॉरी यार, मैं बताऊं आपको क्या करने वाले हैं। आज की video में हम जो है अपने mobile का video अपनी Data Cable के माध्यम से अपने led tv में चलाने वाले हैं। मतलब कि अगर आपके पास एक एंड्रॉयड mobile है और एक Data Cable है तो उस सिचुएशन में आप जो है अपने mobile में जो आपके mobile में जो video है उसे आप अपनी led tv में Data Cable की मदद से चला सकते हैं। Data Cable मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब कि जिससे चार्जर, मतलब कि जिससे आप अपना मोबाइल चार्ज करते हैं, चार्जर से आप Data Cable हटा लीजिए, वही Data Cable होता है, उसी के माध्यम से हम अपनी led tv में video को चलाने वाले हैं दोस्तों। इसीलिए इस video को लाइक कर दीजिए और channel पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।
देखिए video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसीलिए इस video को पूरा देखना। लेकिन यार उससे पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस video के डिस्क्रिप्शन में मेरे सेकंड channel का लिंक मिल जाएगा, तो उस channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी के टाइम पे ना इस channel पे चल रहे हैं एक कॉपीराइट स्ट्राइक लग चुकी है इस channel पे, और मैं नहीं चाहता हूँ कि ये channel किसी भी वक्त डिलीट हो जाए, जिसकी वजह से आप लोग मुझसे दूर हो जाएं। तो इसीलिए आप उस channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि अगर ये channel डिलीट भी हो जाए मेरा तो उस channel के माध्यम से आप लोग मुझसे जुड़े रहें। तो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस channel को भी सब्सक्राइब कर लेना। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जानकारी देना चाहता हूँ कि अगर आप अपने mobile को अपनी led tv के साथ Data Cable की मदद से कनेक्ट करना चाहते हैं तो उस सिचुएशन में आपके पास जो है कुछ ऐसी जो है जानकारी होनी चाहिए जो कि हर एक बंदे को होती है। मुझे भी है जानकारी कि आपको कैसे कनेक्ट करना है। आपको mobile में कुछ सेटिंग्स वगैरह ऑन करनी पड़ती हैं, अगर वो सेटिंग आपने सही पूर्वक देख ली तब तो आप जो है ऑन कर पाएंगे। वो सेटिंग मैं आपको ऑन करना भी सिखाऊंगा कि आपको अपने mobile में कौन सी सेटिंग को ऑन करना है, तभी जो है आप अपने led tv में mobile का video Data Cable के मदद से चला पाएंगे, अन्यथा नहीं चला पाएंगे। तो चलिए mobile की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, वहीं से मैं आपको वो दो सेटिंग आपको ऑन करके दिखा देता हूँ कौन कौन सी सेटिंग ऑन करना है। आइए देखते हैं mobile स्क्रीन पे। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने mobile की स्क्रीन ओपन कर लिया है। mobile की स्क्रीन ओपन हो जाने के बाद सिंपल सा फंडा है गाइज़, आपको सबसे पहले ये मेरा रियलमी का mobile है, रियलमी C11 का mobile है। तो जिस भी कंपनी का mobile है उसकी सेटिंग में चले जाइए और mobile की सेटिंग में आ जाने के बाद सिंपल सा गाइस यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन का। ये देखिए हर एक mobile में अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होता है, तो अबाउट फ़ोन पे क्लिक कीजिए। एंड अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे एक वर्जन का ऑप्शन दिखेगा। ये देखिए सबसे ऊपर में राइट साइड में वर्जन पे क्लिक कीजिए।
एंड यहाँ पे उसके बाद में सबसे टॉप पे आपको एक बिल्ड नंबर का ऑप्शन दिखेगा। तो बिल्ड नंबर का ऑप्शन आपको इस पर सात बार, सात से आठ बार क्लिक करना है। उसके बाद में आपके मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन ऑन होता है। तो उसके बाद में यहाँ से बैक कर लीजिए। बैक कर लेने के बाद अब आपको दूसरी सेटिंग कौन सी ऑन करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको सेटिंग में ही रहना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको सिस्टम का ऑप्शन मिल जाएगा, हर एक मोबाइल में होता है। सिस्टम के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड सिस्टम पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ओटीजी कनेक्शन का। मैं यहाँ पे सिंपल सा गाइस दिखा देता हूँ, ये अभी हमारा ऑफ है। ओटीजी का मतलब वही यूएसबी वाला है, तो इसे ऑन कर दीजिए। उसके बाद में उसके ऊपर आपको मिलेगा डेवलपर ऑप्शन, तो बस ये यही डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। ये अगर आपके पास ऑन नहीं है तो बिल्ड नंबर पे सात बार और क्लिक कीजिए, ऑन हो जाएगा डेवलपर ऑप्शन। उसके बाद में डेवलपर ऑप्शन के अंदर इस प्रकार से स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूएसबी डबिंग करके, डिबगिंग करके, सॉरी यूएसबी डिबगिंग का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपल सा गाइस इसे ऑन कर देना है और ऑन कर देने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा ऑफ, सॉरी थोड़ा सा और नीचे जाना है। यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे जाना है। अभी एक और सेटिंग ऑन करनी पड़ेगी। ये देखिए डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन नाम से एक सेटिंग है, डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, बस इसी पे क्लिक कर देना। इसके अंदर भैया कितने ऑप्शन है ये देखिए, पहला है ट्रांसफ़र फाइल, ओके, दूसरा है यूएसबी टेथरिंग, मतलब कि चार ऑप्शन है। चौथे में है नो डाटा ट्रांसफ़र। तो यहाँ पे हमें जो है अपने mobile का video led tv में देखना है। बहुत सारे लोग नो डाटा ट्रांसफ़र पे क्लिक कर लेते हैं जिसकी वजह से नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है मीडिया पे, यूएसबी टेथरिंग पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद में बैक कर लेना है। बैक कर लेने के बाद में सब कुछ यहाँ से बैक कर लेना। अब यहाँ से सब कुछ काम जो है ख़त्म हो चुका है। मोबाइल की स्क्रीन को पूरा जो है बैक कर लीजिए। उसके बाद में यहाँ से अब जो है मैं आपको led tv की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। उसके बाद में दिखाता हूँ कैसे आपको कनेक्ट करना है अपने मोबाइल को। लेकिन यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी हाथ जोड़ के निवेदन है कि भैया मेरे सेकंड channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट में मैंने दे दिया है, तो उस channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यार आप लोग ही ऐसे बंदे हो जो मुझे सपोर्ट करते हो। अगर आप लोग ही नहीं सपोर्ट करोगे तो दूसरा कोई तो मुझे सपोर्ट ही नहीं करेगा। तो हाँ, उस channel को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए अब यहाँ पे मोबाइल में जितनी भी सेटिंग थी वो मैंने सभी ऑन कर लिया है और ऑन कर लेने के बाद में अब आपको अपनी led tv को भी ऑन कर लेना है। उसके बाद में Data Cable से कैसे उसे कनेक्शन करना है, क्या क्या करना है, कौन सा ऑप्शन आएगा मोबाइल में, सब कुछ मैं आपको led tv की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ।
यहाँ पे मैंने देख सकते हैं led tv को ऑन कर दिया। यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन मैंने पहले ही सिलेक्ट करके रखा हुआ है। अगर आपके पास मीडिया का ऑप्शन नहीं आ रहा है टीवी में तो अभी वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा टीवी में मीडिया का ऑप्शन कैसे लाना है, वो मैं आपको लास्ट में वीडियो में बता दूंगा। ये देखिए मेरा ये रियलमी का मोबाइल है, जिसकी स्क्रीन पे मैंने सभी जो सेटिंग ऑन करके दिखाई थी वही मेरा मोबाइल है। तो इसी मोबाइल को मैं कनेक्ट करने वाला हूँ अपनी led tv में। तो सबसे पहले Data Cable को ले लेंगे, जो हमारा Data Cable है मोबाइल का उसे ले लेंगे। इसका ये चार्जिंग वाला सिरा जो है अपनी led tv के बैक साइड में लगा देंगे, मतलब कि जो हमारी led tv का पीछे का पिछवाड़ा है ना, वहाँ पे यूएसबी इन करके एक ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे यार मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये यूएसबी इन करके ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे आपको लगा देना है। ओके, लगा देने के बाद अब सिंपल सा फंडा है गाइस, इसे इस प्रकार से आगे कर लेना है। यार ये कहाँ फंस गया, ऊपर से कर लेता हूँ। ओके हाँ, तो अब दोस्तों Data Cable यहाँ पे आ चुका है और मैंने मोबाइल में सभी सेटिंग तो ऑन ही कर लिया है। तो अब मैं अपने मोबाइल में कनेक्ट करता हूँ Data Cable. जैसे मैं कनेक्ट करूँगा तो पहले चार्जिंग होने लगेगा, उसके बाद में तीन चार ऑप्शन आएंगे। ये देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, हो सकता है वहाँ से दिखाई ना दे रहे हों, इसीलिए मैं यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर जो है ऑन कर लेता हूँ और आपको सिखाता हूँ कि कैसे आपको इन ऑप्शन को मैनेज करना है, क्या-क्या करना है। देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे, अब देखिए मैंने स्क्रीन रिकॉर्डर इसलिए लगा दिया ताकि आपको आसानी से दिखा सकूँ। नोटिफिकेशन बार में इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पे सिंपल सा गाइस इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये चार्ज हो रहा है, ओनली चार्जर ओनली लगा हुआ है। तो यहाँ पे आपको मीडिया एमटीपी पे क्लिक कर लेना है, मतलब कि सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्योंकि इससे फर्स्ट वाले ऑप्शन से केवल हमारा मोबाइल चार्ज होगा और हमारे led tv में कोई भी यूएसबी 2.0 नहीं दिखाई देगा। उसके बाद में यूएसबी डबिंग वाला एक मैसेज आएगा।
अब यार ये जो यूएसबी डबिंग वाला मैसेज है इस पे आपको क्लिक करना है, नोटिफिकेशन ऑप्शन को ऐसे खिसकाना है और ये जो यूएसबी डबिंग वाला ऑप्शन है ना, यहाँ पे ये जो यूएसबी डबिंग वाला ये ऑन होना चाहिए। अगर आपके में नहीं ऑन है तो ऑन कर लीजिएगा। अब एक बार फिर भी नहीं कनेक्ट हो पा रहा है तो एक बार इस ऑप्शन को ऑफ कीजिए एंड दोबारा से इसे चालू कीजिए, फटाक से चालू कीजिए, ओके कर दीजिए। बस यहाँ से बैक कर लीजिए। ये देखिए फिर से नोटिफिकेशन आ गया, अब कुछ भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे फिर से टीवी की स्क्रीन पे देखिए, यहाँ पे ये देखिए थोड़ा सा वेट करेंगे, 10 से 12 सेकेंड वेट करना पड़ेगा। आपके जो led tv है उसमें यूएसबी 2.0 दिखाने लगेगा। ये देखिए भाई साहब हमारे टीवी में two point USB two point zero दिखाने लगा है। ओके, तो ये देखिए अभी जो हमारे मोबाइल में जो भी वीडियो है उसे हम अपनी led tv में चलाने वाले हैं। तो यहाँ पे भैया हम रिमोट ले लेते हैं फटाफट से।
ओके, तो आपकी led tv में जितने भी फोल्डर होंगे, मत सॉरी यार, मतलब आपके मोबाइल में जितने भी फोल्डर होंगे, जितने भी फ़ोटोज़ होंगे आपके मोबाइल में, जितने भी वीडियो होंगे, वो आपकी led tv में शो होंगे। ये देखिए led tv में सभी वीडियो शो हो रहे हैं। मैंने एग्जांपल के लिए भैया एक वीडियो प्ले करके दिखा दिया है। ये देखिए ये वीडियो मैंने प्ले कर दिया, दूसरा यार कोई प्ले करता हूँ, एक मिनट थोड़ा सा इस वीडियो को स्किप करके देखता हूँ, मतलब दिखाता हूँ आपको, ताकि जो है आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। ये देखिए वीडियो चल रहा है, हमारी, हमारे जो mobile का video वही चल रहा है भैया। ओके, तो थोड़ा सा हम इसे स्किप कर देते हैं ताकि भैया आपका जो डाउट है वो पूरी तरीके से क्लियर कर दिया जाए। यहाँ पे अभी जो है एडिटिंग, ये मेरे घर का video है भैया, जब मेरा घर वर बनना था तब मैंने शूट किया था, वो हमारे मोबाइल में है, तो मैंने सोचा यही वीडियो आपको चला के दिखा देते, कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आएगा। ओके, तो ये देखिए अब मैं इस Data Cable को जैसे अपने मोबाइल से डिस्कनेक्ट कर लूँगा तो ये जो टीवी पे वीडियो चल रहा है वो भैया टूट जाएगा कनेक्शन। देखना है, ये देखो एक दो और ये तीन मैं खींचने वाला हूँ। अभी देखना ये डिस्प्ले पर का जो वीडियो है वो रुक जाएगा। तो मैं यहाँ पे खींच रहा हूँ Data Cable. ये देखिए गाइस वीडियो पूरी तरीके से रुक चुका है एंड यहाँ पे नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है। मतलब कि जब भी आप Data Cable डिस्कनेक्ट करेंगे अपनी led tv से तो नो इक्विपमेंट लिख के आ जाएगा, मतलब कि कोई भी डिवाइस वहाँ पे टीवी में नहीं दिखाई देगा। फिर से मोबाइल में Data Cable अटैच करेंगे, फिर से चार्जिंग वगैरह बताएंगे, फिर से आपको फाइल ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। ओके, तो जैसे आप फाइल ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके led tv में 10 से 12 सेकेंड वेट कीजिए। फिर से यहाँ पे जो नो डिवाइस है, मतलब यूएसबी 2.0 है, वो फिर से यहाँ पे दिखाने लगा है। ये देखिए 10 से 12 सेकेंड वेट ज़रूर करना है। उसके बाद में ये देखिए यूएसबी 2.0 दिखाई देने लगा है। ओके, तो इस तरीके से जो है आप जो है देख सकते हैं वीडियो, अपने मोबाइल का वीडियो अपनी टीवी में देख सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके टीवी में ये जो मीडिया का ऑप्शन है, जहाँ से मीडिया के ऑप्शन पे लाके मैंने इस वीडियो को प्ले किया है, ये अगर मीडिया का ऑप्शन नहीं है तो उस मीडिया के ऑप्शन को कैसे लाना है। तो सबसे पहले हम Data Cable को यहाँ से हटा लेते हैं। ये देखिए Data Cable मैंने हटाया, ये देखिए यो जो न्यू न्यू एलिमेंट है वो यहाँ पे लिख के आ चुका है, मतलब कि जो यूएसबी 2.0 थी वो यहाँ से हट चुकी है, क्योंकि मैंने Data Cable भैया हटा लिया भैया। तो यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन लाने के लिए सिंपल सा फंडा है गाइस, आपको टीवी का रिमोट लेना है। मैं थोड़ा सा पास से आपको दिखा देता हूँ, मोबाइल को जूम करके हाथ में पकड़ लेता हूँ यार मोबाइल, अच्छे से आपको दिखा दूँ मीडिया का ऑप्शन कैसे लाना है। ये जो लाल वाली बटन के साइड वाली बटन है ना, इसी को भैया दबाना रहता है और साइड में इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखिए आपके में टीवी पे अगर सेलेक्ट है तो नहीं आएगा मीडिया का ऑप्शन, मीडिया का ऑप्शन यहीं से आता है। ये देखिए सबसे लास्ट में मीडिया का ऑप्शन है। जब TV A V A V two इस पे सेलेक्ट किया जाता है, जब डिश एंटीना वगैरह कनेक्ट किया जाता है। अगर मैं इस यहाँ पे टीवी पे क्लिक करता हूँ, अरे यार ये हट टू, हाँ तो मैं बोल रहा था अगर मैं यहाँ पे टीवी पे क्लिक करता हूँ तो जो है नो सिग्नल आने लगा, क्योंकि भैया हमने एंटी डिश एंटीना नहीं कनेक्ट किया ना, इसलिए। तो यहाँ पे इस प्रकार से आपके टीवी में ऑप्शन आ रहा होगा। तो यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन लाने के लिए उसी बटन को प्रेस करना जो मैंने आपको बताया है। सबसे लास्ट में मीडिया का ऑप्शन मिल जाएगा, मीडिया पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए मीडिया का ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ पे आप आप लोग Data Cable लगा के अपने mobile का video देख सकते हैं, या फिर मेमोरी कार्ड लगाइए या फिर पेन ड्राइव लगाइए, आपकी मर्जी भैया। ओके, तो मैंने मीडिया का ऑप्शन भी लाना आपको सिखा दिया है और Data Cable से mobile का video भी लाइव प्रूफ के साथ में आपको चला के दिखा दिया है। तो गाइस और video में सभी स्टेप भैया मैंने आपको बता दिया है। देखिए भैया, अगर video से जुड़ी कोई भी शिकायत है, कोई भी समस्या है ना, तो जाइए इस channel के अबाउट में, वहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर है और मेरा व्हाट्सअप ग्रुप है, मेरा ईमेल आईडी तक है भैया। वहाँ पे जाइए, मुझसे कॉल कीजिए। अगर कोई भी दिक्कत आती है, आपकी टीवी नहीं कनेक्ट हो पाती है, तो मैं मुझे कॉल कीजिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए। भैया इतने सारे मैंने ऑप्शन दे रखे हैं, आप लोग मुझसे कॉल नहीं करते। और लड़कियों यार तुम लोग ज़रूर कॉल करना, मैं तुम लोगों के कॉल के लिए मतलब यार समझते हो। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि आप लोगों को अगर कोई भी दिक्कत आती है अपनी टीवी में कनेक्शन करने में, इस प्रकार का कनेक्शन करने में, मतलब कि अपने mobile का video जो है टीवी में चलाने के लिए, तो comment करके पूछ सकते हो या फिर व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक पे आ जाइए। और हाँ, video के डिस्क्रिप्शन में मेरे सेकंड channel का लिंक है भैया, उसे भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि भैया आप लोगों की दोस्ती जो है ना बहुत गहरी करना चाहता हूँ मैं, इतनी गहरी कि मैं जो है कहीं अगर बाहर जाऊँ तो आप लोग मुझे मिले, बहुत ही खुशी होती है भाई। तो उस channel को भी सब्सक्राइब कर लेना। ओके भैया। और हाँ, video कैसा लगा और video से जुड़ी कोई भी शिकायत है वो तो भैया मैंने बता ही दिया क्या क्या करना है। Channel के अबाउट में जाना है और वहाँ पे मेरा ईमेल आईडी है और मेरा व्हाट्सअप नंबर है, मेरा व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है। चले जाइए, मुझसे बात कीजिए, मुझे बहुत ही खुशी होगी भैया, दिल से खुशी होती है जब कोई अपना अपने से कॉल करता है। तो इस channel के अबाउट में भी जाइए और इस video के डिस्क्रिप्शन में भी मेरा ईमेल आईडी है और इस video के डिस्क्रिप्शन में भी भैया मेरा सेकंड channel का लिंक है, जाके सब्सक्राइब कर लो ना, कर लो भाई साहब। हाँ भैया सब्सक्राइब जरूर कर लेना, थोड़ा सीरियस मैं बोल रहा हूँ, ओके, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। एक बार हाथ जोड़ के धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।